अब्बास आईएएस में आपका स्वागत है। आज हम लोग Economic Times के संपादकीय का विश्लेषण करेंगे। संपादकीय का शीर्षक है Stimulus 3, Good, Odd and not enough. इसमें हम लोग देखेंगे ये Stimulus 3 जो है, जो कल ही फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमन ने अनाउंस किया है, कैसे Good है, कैसे Odd है और कैसे सफिशिएंट नहीं है। हमेशा की तरह हम लोग शुरुआत करेंगे ऐसे शब्द से जिसकी आवश्यकता इस संपादकीय को समझने में पड़ती है। तो आइए पहले उन शब्दों को देख लेते हैं। पहला शब्द है ट्वीक, स्मॉल एडजस्टमेंट। दूसरा शब्द है क्रेडिट लाइन, या इसे लाइन ऑफ क्रेडिट भी कहते हैं। ये क्या है? प्रीसेट बोरोइंग लिमिट, पहले ही से जो है उधार लेने का लिमिट जो है सेट किया हुआ रहता है, that can be used any time. Suppose किसी के लिए 100 करोड़ का लिमिट है तो वो उस लिमिट को जो है कभी भी पैसा उसमें से निकाल सकता है, बोरो कर सकता है, उधार ले सकता है। ये प्रीसेट बोरोइंग लिमिट हुआ, क्रेडिट लाइन जो है। ऑप्टिमल, बेस्ट, सबसे अच्छा, यहाँ पे संपादकीय में सब ऑप्टिमल शब्द का प्रयोग किया गया है, कहने का मतलब कि बेस्ट नहीं है। अगला शब्द है शोवेल रेडी प्रोजेक्ट। एक टर्म हुआ शोवेल रेडी प्रोजेक्ट, ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें कि अगर Stimulus मनी लगाया जाए तो ये जो है इसका तुरंत प्रभाव जो है, तात्कालिक प्रभाव किस चीज़ पे पड़ेगा? एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पे, रोज़गार देने पे और इकोनॉमी पे। इस तरह के प्रोजेक्ट को जहाँ पे Stimulus पैसे को लगाएं, Stimulus मनी को लगाएं और उसका तुरंत तत्कालीन प्रभाव से एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो और इकोनॉमी आगे बढ़ने लगे, अर्थव्यवस्था आगे बढ़ने लगे, तो ऐसे प्रोजेक्ट को शोवेल रेडी प्रोजेक्ट कहते हैं। बिल्डिंग्स वगैरह के और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के लिए ये यूज़ हो सकता है। Stimulus पैकेज 3 में 12 सपोर्ट मेजर्स दिए गए हैं, उसमें से एक जो है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स है। तो हम लोग इसमें देखते हैं कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स जो है किस किस सेक्टर्स को दिए जा रहे हैं। 10 सेक्टर्स का जिक्र किया गया है। तो पहला क्या है, ये advanced, advance chemistry cell battery जो है, जैसे कि लिथियम आयन बैटरी वगैरह जो है उसमें यूज़ होगा। दूसरा जो है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेक्नोलॉजी सेक्टर्स में है, मोबाइल या कंपोनेंट बनने में, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट जैसे डायोड हो गया, ट्रांजिस्टर हो गया, उस सब चीज़ के लिए ये सेक्टर के लिए हो गया। ऑटोमोबाइल एंड ऑटो कंपोनेंट, ये गाड़ी के लिए हो गया, ऑटोमोबाइल्स के लिए सेक्टर के लिए हो गया। चौथा है फार्मास्यूटिकल्स एंड ड्रग्स, पांचवा है टेलीकॉम एंड नेटवर्किंग प्रोडक्ट्स, छठा है टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स, सातवां है फूड प्रोडक्ट्स, आठवां है high efficiency solar photovoltaic modules के लिए जो है, नौवां जो है वाइट गुड्स के लिए है। वाइट गुड्स किसको बोलते हैं? लार्ज होम अप्लायंसेज जो है, जैसे कि रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, इस सबको क्या बोलते हैं? वाइट गुड्स बोलते हैं। और दसवां जो है स्पेशलिटी स्टील के लिए है। तो हमें बेसिकली जाना है, जानना है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स के बारे में। अब हम लोग संपादकीय की तरफ जो है वापस आएंगे। इससे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जो अभी Stimulus 3 पैकेज जो जिसकी घोषणा अभी वित्त मंत्री ने की है, इस घोषणा के साथ आज तक जितने Stimulus पैकेजेस दिए गए हैं 1 2 3 सब मिला करके जो है ये अपने जीडीपी का जो है 15% जो है हो चुका है। टोटल जो है Stimulus 1 2 3 सबको अगर जोड़ लें तो ये नाइन ट्रि-, नाइन ट्रिलियन रुपीस का हो गया। एक ट्रिलियन में क्या होता है, कितने ज़ीरो होते हैं एक ट्रिलियन में? 12 ज़ीरो होते हैं। एक ट्रिलियन का मतलब क्या होता है? 1 लाख करोड़। 1 लाख करोड़ में 12 ज़ीरो होंगे, लाख में आपका 5 ज़ीरो होता है और करोड़ में 7 ज़ीरो हुआ, तो एक ट्रिलियन जो है 10 पे पावर 12 के बराबर हो गया आपका। तो अभी तक जो है 9 ट्रिलियन रुपीस की जो है घोषणा की जा चुकी है Stimulus पैकेज के द्वारा जो है। ये Atmanirhar Bharat Package 3 जो है, जिसको का अनाउंसमेंट जो है कल हुआ था, उसमें 12 मेजर्स लिए गए हैं और ये सारे मेजर्स जो है किस चीज़ पे फोकस किया गया है, इस पे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पे जो है रोज़गार दिलाने पे फोकस किया गया है, बूस्टिंग मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ जो है मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ को जो है बढ़ावा देने के लिए किया गया है, एडिंग रूरल रिकवरी, गांव को, गांव की आर्थिक स्थिति, गांव की प्रगति के लिए दिया गया है, and lifting up the sagging realty sector, जो रियल एस्टेट जो है, जो बिल्डिंग वाले सेक्टर्स हैं, उसको, उसमें काफ़ी अभी गिरावट आ गई है, तो उस पर जो है बढ़ोतरी लाने के लिए रियल एस्टेट सेक्टर में जिसमें बिल्डिंग्स वगैरह बनाए जाते हैं उसको लिफ्ट करने के लिए, उसको सपोर्ट करने के लिए ये मेजर्स अनाउंस किए गए हैं। तो अब हम लोगों के पास थोड़ा बहुत आइडिया आ गया है कि इस Stimulus 3 में क्या है। एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगा यहाँ पे, भारत जो है टेक्निकल रिसेशन में आ गया है, मंदी में आ गया है। बहुत कम ऐसे ओकेज़न होते हैं जबकि कोई कंट्री टेक्निकल रिसेशन में जाता है। रिसेशन में जाने के लिए, मंदी में जाने के लिए क्या शर्त है? अगर लगातार दो तिमाही में, अगर दो क्वार्टर में लगातार जो है अर्थव्यवस्था बढ़ने के बजाय कम हो या सिकुड़ने लगे तो माना जाएगा कि मंदी आ चुका है। तो हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं, अर्थव्यवस्था जो है पहले क्वार्टर में यानी कि अप्रैल से जून तक में जो है 24% से ज़्यादा सिकुड़ी थी, कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, और दूसरे क्वार्टर में जुलाई से सितंबर वाले में 8.6% कॉन्ट्रैक्शन हुआ है, सिकुड़न हुआ है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि भारत जो है अभी टेक्निकल रिसेशन में आ गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है और ऐसा देखने को बहुत कम मिलता है। लगातार दो क्वार्टर में ये जो है जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट किया है, इसीलिए जो है हम लोग आर्थिक मंदी में आ गए हैं। संपादकीय देखते हैं, recession needs a massive infra spend push. जो मंदी आया है इससे निकलने का एक ही उपाय है और वो है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में ज़्यादा से ज़्यादा खर्च किया जाए। यही इसका एक सॉल्यूशन होता है। अब हेडलाइन में कहा गया था कि Stimulus 3 पैकेज जो है Good है, Odd है और not enough है। इसका एक्सप्लेनेशन जो है, Good का एक्सप्लेनेशन जो है पहले सेंटेंस में दिया जा रहा है। क्या है? The good thing about the stimulus package announced by Finance Minister Nirmala Sitharaman on Thursday is that the government is open to the idea of a stimulus. इस Stimulus 3 पैकेज के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि सरकार ने कम से कम ये माना है कि Stimulus पैकेज की ज़रूरत है। पहले तो मान ही नहीं रहे थे, लेकिन ये मान लिया है कि Stimulus पैकेज की ज़रूरत है। वो Stimulus पैकेज सफिशिएंट है या नहीं है वो आगे की बात है। ये अभी तक जो है ये तीसरा Stimulus पैकेज दिया गया है। इससे पहले Stimulus पैकेज 1 और Stimulus पैकेज 2 ऑलरेडी आ चुके थे। इस Stimulus पैकेज 3 की ये एक अच्छी बात है कि सरकार ने ये माना है कि Stimulus पैकेज की आवश्यकता है। But it would have been much better news had immediate impact not been limited. संपादकीय कहता है कि अगर इसका तत्काल प्रभाव सीमित नहीं होता, अगर इसका फौरी असर जो है महदूद नहीं होता, अगर इसका तत्काल प्रभाव सीमित नहीं होता तो बहुत अच्छा होता। Of rupees 2.65 lakh crore support announced on Thursday, rupees 1.6 lakh crore is for the production linked incentive scheme. अभी हम लोगों ने देखा था कि 10 सेक्टर में प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को लागू किया गया है उसके लिए 1.46 लाख करोड़ रुपीस जो है ईयर मार्क किया गया है। Whose funds will trickle into the economy over a periods, जिसका फंड जो है ये पीएलआई स्कीम जो है पाँच साल के लिए है, तो इसलिए कह रहा है कि whose funds will trickle into the economy, धीरे धीरे जो है गिरेंगे, ट्रिकल जो है आएंगे, उसका असर जो है बहुत धीरे धीरे होगा over a period of years, meaning the current stimulatory effects is slight. कहने का अर्थ क्या हुआ कि अभी जो तात्कालिक स्टिमुलेटरी प्रभाव जो है इसका वो थोड़ा सा होगा। The rupees, the rupees 6,000 crore equity infusion in the National Investment and Infrastructure Funds debt platform is again a good idea. फिर ये बता रहा है संपादकीय कि 6,000 करोड़ का जो है इक्विटी इन्फ्यूज़न किया गया है, गवर्नमेंट ने उसमें जो पैसा लगाया है, कंपनी है National Investment and Infrastructure Funds Limited, इसका पर्पस है कंपनीज को जो है डेट देने के लिए यूज़ होता है, कर्ज देने के लिए यूज़ होता है। ये जो है एक गुड आइडिया है। गवर्नमेंट ने इसमें 6,000 करोड़ रुपया जो है अपना शेयर जो है इसमें डाला है, अपना इक्विटी जो है इन्फ्यूज़ किया है फॉर the future. लेकिन ये जो है आगे के लिए जो है, भविष्य के लिए जो है ये अच्छा आइडिया है। Its immediate impact is slight, इसका तात्कालिक असर जो है वो भी जो है बहुत थोड़ा सा है। The rupees sixty five thousand crore increase in fertilizer subsidy is puzzling. पैंसठ हज़ार करोड़ रुपया जो है फर्टिलाइज़र सब्सिडी के फॉर्म में दिया गया है, ये जो है पजल करने वाला है, आश्चर्यचकित करने वाला है। ऐसा क्यों कहा रहा है संपादकीय? Why increase input subsidy when market oriented farm reforms calls for expanding generalized income support. ये इनकम सपोर्ट के बारे में आपको मालूम होगा कि अनाउंस किया गया था कि 6000 रुपीज़ जो है पर ईयर इनकम सपोर्ट जो है फार्मर्स को और मार्जिनल फार्मर्स को दिया जाएगा। तो सब्सिडी, और ये वो सब्सिडी नहीं था बल्कि वो जो था इनकम सपोर्ट था। अब जो है जहां हम इनकम सपोर्ट की बात कर रहे हैं वो उसी केस में दिया जाता है जहां पर के सब्सिडी को हटाने के केस में कहा जाता है। अब हम लोग जो है यहाँ पे फर्टिलाइज़र सब्सिडी दे रहे हैं, जो स्कीम निकाला है उसको कंट्राडिक्ट कर रहे हैं। Why increase input subsidy when market oriented farm reform calls for a expanding generalized income support and investment in farm and farm market linkage infrastructure.
जो हम लोग जो है रिफॉर्म किया है, मार्केट ओरिएंटेड फार्म रिफॉर्म किया है, उसमें जो है एग्रीकल्चर में निवेश के बारे में बात होनी चाहिए, फार्म मार्केट के लिए जो है लिंकेज इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात होनी चाहिए, and how does that stimulate the economy. और फिर अगला सवाल ये है कि अगर जो है फर्टिलाइज़र सब्सिडी दिया तो वो इकोनॉमी को कैसे स्टिमुलेट करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, Stimulus पैकेज दे रहे हैं कि उसका immediate इफेक्ट हो, इस तरह से जिसका फ्यूचर में इफेक्ट हो या जिसका यहाँ इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं हो, उस चीज़ को Stimulus पैकेज में ऐड करना कितना हद तक जस्टिफाइड है, ये चीज़ जो है संपादकीय इसको हाईलाइट कर रहा है। चीज़ को हम लोग को इसी ढंग से एनालाइज करना होता है। अगर कोई पैकेज आया है, उसमें क्या चीज़ें हैं, कितना उसका immediate इफेक्ट होगा, सिर्फ जो है खड़े होकर के वाह वाह करके ताली बजाने से नहीं होगा, बल्कि ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि जो कुछ भी ईयर मार्क किया गया है उसका क्या बेनिफिट है, उसके क्या लिमिटेशंस हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए जो है जो तीन चार एग्जाम्पल दे करके बताया गया कि जो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव है उसका भी immediate बेनिफिट नहीं मिलने जा रहा है। इक्विटी इन्फ्यूज़न किया गया है national investment and infrastructure funds limited में, वो बहुत अच्छा आइडिया है, लेकिन इसका भी असर जो है फ्यूचर में होगा, उसका अभी तात्कालिक प्रभाव बहुत कम होने जा रहा है। और जो पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए का जो फर्टिलाइज़र सब्सिडी का है उसका भी इकोनॉमी से कोई ख़ास बूस्ट करने से अभी मतलब नहीं है। अब आगे देखते हैं, the additional outlay on rural employment is a genuine boost to rural consumption. The outlays on housing and industrial and defence infrastructure would add to investment. अब आगे संपादकीय लिख रहा है, दी एडिशनल आउटले, जो एडिशनल खर्च है on rural employment is a genuine boost to rural consumption. ये जो है जेन्युइन बूस्ट है, रूरल कंजम्पशन बढ़ेगा इससे। The outlays on housing and industrial and defence infrastructure would add to investment. ये जो है housing and industrial and development infrastructure होगा, इससे भी निवेश बढ़ेगा। More income tax breaks for housing will skew saving choices in favour of one kind of saving which is sub optimal. ये जो है income tax breaks for housing जो दिया जा रहा है, ये सेविंग चॉइस को जो है एक साइड से फेवर करेगा, जो कि बेस्ट नहीं है, सब ऑप्टिमल है। The rupees three thousand crore for project exports could also help in the medium term. ये प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट्स के लिए जो थ्री थाउजेंड करोड़ रुपये दिया जा रहा है वो medium-term में हेल्प करेगा।
अब रीज़न बता रहा है, India's credit lines to foreign countries have a track record of taking forever to translate into disbursals. इसका वजह बताता है, क्रेडिट लाइन क्या होता है, अभी हम लोगों ने देखा प्री सेट बोरोइंग लिमिट, पहले से जो है सेट किया हुआ जो है, तो India's pre set borrowing limit to foreign countries have a track record of taking forever to translate into disbursals. जल्दी जो है हम लोग इसको देते नहीं है, डिसबर्स करते नहीं हैं, इसीलिए जो है इसका स्टैंड जो है इम्पैक्ट नहीं आएगा। इस, इसका फ़ायदा जो मिलेगा हमें medium-term में ही मिलेगा। The Rozgar Yojana is well intended but needs to be supplemented. ये रोजगार योजना का जो इंटेंशन जो है बहुत अच्छे इंटेंशन से जो है किया गया है, लेकिन इसमें और एडिशनल चीज़ की ज़रूरत है, सप्लीमेंट करना कुछ और एडिशनल चीज़ की ज़रूरत है। बट इट हैज़ फ्लॉज, इसमें कुछ कमियां हैं। It should have been more thought out so as to ensure that employees are unable to siphon money in the form of scam. पैसा का गबन नहीं कर सकें और जो है ये स्कैम में परिवर्तित ना हो जाए। The extension of the emergency granted credit scheme for micro, small and medium enterprises is welcome, but not the retention of the conditionality that has constrained loan eligibility. MSME के लिए जो है ये इमरजेंसी ग्रांटेड क्रेडिट स्कीम जो है स्टार्ट किया गया, का फिर एक्सटेंड कर दिया गया है, जो नवंबर में अभी ख़त्म हो रहा था उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। ये एक वेलकम मूव है। The economy is in recession, संपादकीय कह रहा है कि अर्थव्यवस्था जो है मंदी में है। इट नीड्स इन्वेस्टमेंट, निवेश की ज़रूरत है, नॉट सब्सिडी ट्विक्स। ये जो है सब्सिडी को इधर उधर जो है एडजस्ट करके सब्सिडी देने की ज़रूरत नहीं है। State funded and state guaranteed investment in shovel ready projects is the priority. निवेश को का फंडिंग जो है कंट्री करेगी और कंट्री ही इसकी गारंटी देगी। किस तरह के प्रोजेक्ट में? शॉवेल रेडी प्रोजेक्ट्स, ऐसे प्रोजेक्ट्स हुए जो है जिसमें के Stimulus मनी डालें और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन शुरू हो जाए और इकोनॉमी जो है बूस्ट हो जाए, वहाँ पे जो है सरकार का पैसा लगाना जो है ज़रूरी है। Let us have some real action please. संपादकीय अंत में कह रहा है कि इधर उधर जो है ट्विक करने से, कुछ मेजर जो है कि घोषणा कर देने से ज़्यादा ज़रूरी है कि रियल एक्शन लें। जैसे हम अभी देख रहे हैं कि 15% जीडीपी का अभी तक जो है घोषणा किया जा चुका है Stimulus पैकेजेस में।
लेकिन जो है इनफैक्ट देखा जाए तो सिर्फ 9% ऑफ जीडीपी ही जो है वो एज एक्चुअल Stimulus package जो है दिया गया है। इन सब चीज़ों को जो है जानने और समझने की ज़रूरत है, एनालाइज करने की ज़रूरत है, विश्लेषण करने की ज़रूरत है, तभी जो है हम लोग किसी चीज़ को सही ढंग से समझ सकते हैं। आज तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अनुमति दीजिए, धन्यवाद।